स्वागत है आपका आप ही के यूट्यूब चैनल jk tech में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या अगर आप भी सेकंड हैंड कार लेना चाहते हैं तो उस पर आपको लोन चाहिए तो जेके बैंक आपको प्रोवाइड कर रहा है यूज्ड कार लोन स्कीम के तहत। अगर आप सेकंड हैंड गाड़ी लेना चाहते हैं, कार लेना चाहते हैं तो उस पर भी आप लोन ले सकते हैं। आज तक आपने सुना होगा कि नई गाड़ियों पे लोन मिलता हुआ, लेकिन जेके बैंक में जाके आप ओल्ड कार खरीदने पे भी लोन ले सकते हैं। कैसे? तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो बेहद ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगी आपके लिए। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपका एक लाइक हमें बेहद ज़्यादा मोटिवेशन देता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों बात करें अगर हम इस लोन स्कीम के बारे में, तो ये आपको दिया जाएगा लोन अगर आप प्राइवेट यूज़ के लिए यूज्ड कार्स को खरीदना चाहते हैं तो। पर्पस क्या होगा? फाइनेंस प्रोवाइड करना, पैसे लोन प्रोवाइड करना जो कि यूज्ड कार खरीदना चाहते हैं, चाहे वो एसयूवी हो, एमयूवी हो, fuel operator as well as electric cars के लिए भी एप्लीकेबल है, लेकिन प्राइवेट यूज़ के लिए होनी चाहिए। जो आपकी कार होनी चाहिए दोस्तों, लोन सैंक्शन करवाते टाइम छः साल से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अगर हम नेचर ऑफ फैसिलिटी की बात करें तो दोस्तों ये एक टर्म लोन रहने वाला है। एज की बात करें तो मिनिमम एज लोन की एप्लीकेशन देते टाइम 18 साल होनी चाहिए। जिनकी दोस्तों अगर हम बात करें परमानेंट जो एम्प्लॉयज़ हैं, state and central government employees, उनको जो भी वैल्यू डेराइव्ड एक्सेप्ट की जाएगी उसका 20% रखी गई है। Platinum gold current account holders और वो कस्टमर्स जिनकी एग्रीगेट लिमिट्स वर्किंग कैपिटल या फिर लोन पे 25 लाख से ज़्यादा है उनको 20% रखी गई है। बाकी सभी लोग जो लेंगे उनके लिए जो मार्जिन है वो जो भी वैल्यू डिराइव की जाएगी उसका 25% रखा गया है। मैक्सिमम लोन अमाउंट की बात करें तो एक व्हीकल पे आपको मैक्सिमम 25 लाख तक का लोन मिल जाएगा और एक इंसान मैक्सिमम 50 लाख तक का लोन ले सकता है। रीपेमेंट की दोस्तों बात करें तो ये जो आपका लोन होगा ये मैक्सिमम सात साल के टेन्योर के लिए होगा और जो व्हीकल है उसकी जो एज है वो लोन ख़त्म होने तक 12 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इन दोनों में से जो भी पहले होगा वो आपको मैक्सिमम टेन्योर लोन का प्रोवाइड किया जाएगा। जो आपका लोन है दोस्तों वो मैक्सिमम एट्टी फोर चौरासी ई एम आईज में पे हो जाना चाहिए। नेक्स्ट बात करें अगर हम सिक्योरिटी की, सबसे पहले प्राइमरी में आता है कि जो भी आप व्हीकल परचेज करना चाहते हो उसका हाइपोथिकेशन। कोलेटरल की अगर बात करें तो जितने भी परमानेंट एम्प्लॉयज़ हैं जे एंड के गवर्नमेंट में, लद्दाख गवर्नमेंट में या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं, उनके लिए जो कोलेटरल है वो नील रखा गया है। जो पेंशनर्स हैं उनके लिए दो लोगों की गारंटी लगेगी, इंक्लूडिंग उनकी स्पाउस जो एलिजिबल होने वाली हैं बाद में फैमिली पेंशन के लिए। आप किसी प्राइवेट पब्लिक लिमिटेड कंपनी में काम करते हैं तो आपके प्रमोटर या फिर डायरेक्टर पार्टनर्स की पर्सनल गारंटी चाहिए।
तो दोस्तों अगर प्री पेमेंट पेनल्टी की बात करें, अगर आप अपने लोन को दूसरे बैंक में शिफ्ट करोगे तो चार परसेंट की आपको प्री पेमेंट पेनल्टी लगेगी, जो भी आपका आउटस्टैंडिंग अमाउंट बचा होगा। अदरवाइज आपको कोई प्री पेमेंट पेनल्टी नहीं लगने वाली है। मिनिमम इनकम स्टिपुलेशन की बात करें तो दो लाख रुपए रहने वाली है। लोन प्रोसेसिंग चार्जेस की अगर बात करें, मैक्सिमम पंद्रह हज़ार रुपये लोन प्रोसेसिंग चार्जेस आपके हो सकते हैं। रेट ऑफ इंटरेस्ट की दोस्तों बात करें तो मैं आपको क्लियरली कहूँगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट के लिए आप एक बार ज़रूर से बैंक विजिट कीजिए, क्योंकि ये चेंज होते रहते हैं। कुछ लोगों को दोस्तों कंसेशन मिलता है यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट में। अगर आप S M V D S B के एम्प्लॉय हैं तो आपको 25 बी पी एस का कंसेशन मिल जाएगा। पुलिस डिपार्टमेंट वालों को 10 बी पी एस का, यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर के एम्प्लॉयज़ को 10 बी पी एस का, पुलिस डिपार्टमेंट के एम्प्लॉयज़ की बात कर रहा था मैं, एन आई टी श्रीनगर के एम्प्लॉयज़ को 10 बी पी एस का, सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू के एम्प्लॉयज़ को 10 बी पी एस का, और बाकी जितने भी जे एंड के या फिर लद्दाख गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ हैं उनको 25 बी पी एस का यहाँ पे कंसेशन देखने को मिल जाएगा। साथ साथ दोस्तों वो लोग जिनका सिबिल साढ़े सात सौ से ऊपर है उनको 50 बी पी एस का कंसेशन इंटरेस्ट रेट में देखने को मिल जाएगा। साथ में अगर आपका जो सिबिल 701 से साढ़े सात सौ के बीच में है तो 25 बी पी एस का कंसेशन देखने को मिल जाएगा। एलिजिबिलिटी की दोस्तों बात करें तो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के permanent employees, private limited companies के regular employees, professionals, self employees, contractual employees, almost दोस्तों हर तरीके के लोग अगर हम बात करें तो एलिजिबल हैं ये लोन लेने के लिए। तो व्हीकल की वैल्यूएशन की अगर हम बात करें तो एक साइड पे चार्ट में आपको एज ऑफ द व्हीकल दिख जाएगा, दूसरी साइड परसेंटेज दिख जाएगी आपकी फिक्सिंग वैल्यू की डिप्रिसिएशन की। अप टू सिक्स मंथ में पाँच परसेंट, छः मंथ से लेके एक साल में दस परसेंट, एक साल से लेके दो साल में जो डेप्रिसिएशन की वैल्यू है वो ट्वेंटी परसेंट, एक साल से तीन साल तक थर्टी परसेंट, तीन साल से चार साल तक चालीस परसेंट और चार साल से पाँच साल तक पचास परसेंट, पाँच साल से छः साल तक जो डेप्रिसिएशन वैल्यू दोस्तों सिक्सटी परसेंट है। ठीक है, तो दोस्तों अगर आप भी यूज्ड कार लोन लेना चाहते हैं, यूज्ड कार खरीदने के लिए लोन, तो आप जेके बैंक में जरूर से कंसल्ट कीजिए। बाकी वीडियो अच्छी लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।